द्वादश के सभी बच्चों का लेखाशास्त्र के आज के इस वीडियो लेक्चर में हार्दिक स्वागत। अध्याय नौ, ह्रास, आशय, विभिन्न विधियाँ, डिप्रिसिएशन मीनिंग, डिफरेंट टेक्निक्स। आज इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं जे आर बाटलीबाय के एक सेंटेंस के साथ कि यह एक सामान्य ज्ञान की बात है कि स्थायी संपत्तियाँ जैसे कि संयंत्र यानी कि प्लांट, मशीनरी, भवन, फर्नीचर जैसे जैसे पुराने होते हैं वैसे वैसे उनके मूल्य में कमी आती है और व्यवसाय में निरंतर प्रयोग में आने से ये व्यर्थ भी हो जाते हैं, यानी कि बिना किसी मूल्य के रह जाते हैं। तो ह्रास का क्या अर्थ है, आइए थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं। देखिए, आगम यानी कि रेवेन्यू, रेवेन्यू प्राप्त करने के लिए व्यवसाय में स्थायी संपत्तियों का लगातार प्रयोग होता है, जैसे मशीनें, बिल्डिंग, फर्नीचर वगैरह। इनका प्रयोग कंटिन्यूअस बेसिस पे होता है, जिससे संपत्तियों का जो जीवन है धीरे-धीरे समाप्त होने लगता है और उनके मूल्य में स्थायी कमी आने लगती है। स्थायी कमी वो कमी होती है जिसकी भरपाई संपत्ति के जीवन काल में नहीं की जा सकती। प्रकृति का एक नियम है कि प्रयोग करने से पदार्थों के मूल्यों में कमी आती है। स्थायी संपत्तियों में होने वाली इसी कमी को कहा जाता है ह्रास, यानी कि डिप्रेसिएशन। ह्रास को मुद्रा या क्षमता के पैमाने पर मापा जा सकता है। अंग्रेजी में इसे डिप्रिसिएशन कहते हैं। लैटिन भाषा में डिप्रेटियम शब्द है, जिससे अंग्रेजी का यह शब्द डिप्रिसिएशन बना। ये दो शब्दों का योग है, डी और पेटियम। डिप्रेटियम की बात कर रहे हैं जो लैटिन भाषा का शब्द है, डी और प्रेटियम। डे का अर्थ होता है कमी और प्रेटियम शब्द का अर्थ है लैटिन भाषा में मूल्य यानी कि प्राइस। अतः डिप्रेटियम शब्द का अर्थ हुआ मूल्य में कमी। इस प्रकार हम कह सकते हैं ह्रास संपत्तियों के मूल्य में वह स्थायी कमी है जिसे मुद्रा अथवा क्षमता के पैमाने पर मापा जा सकता है। यहाँ मुद्रा का तात्पर्य है मूल्य में होने वाली कमी और क्षमता के पैमाने पर, अर्थात जैसे जैसे संपत्ति पुरानी होती जाती है उसके कार्य करने की क्षमता या परफॉर्मेंस कैपेसिटी कम होती चली जाती है। लेखांकन की दृष्टि से ह्रास से अभिप्राय स्थायी संपत्ति अर्थात फिक्स्ड एसेट्स के पुस्तकीय मूल्य में कमी से है। यहाँ पुस्तकीय मूल्य से आशय बुक वैल्यू से है। बुक वैल्यू वह वैल्यू यानी वह मूल्य होता है जिस मूल्य पर अकाउंटिंग बुक्स में वह संपत्ति दर्ज की जाती है। तो आइए कुछ एक परिभाषाएं भी जान लेते हैं। एक परिभाषा सबसे अच्छी जो मुझे लगती है आर एन कार्टर की परिभाषा है। एक संपत्ति के मूल्य में किसी कारण से होने वाली शनैः शनैः धीरे धीरे स्थायी कमी को ह्रास कहा जाता है।
और इसी मामले में पैगलर भी, स्पाइसर और पैगलर की परिभाषा भी काफ़ी अच्छी है। और स्पाइसर और पैगलर कहते हैं कि मूल्य ह्रास एक निश्चित समय में किसी कारण से संपत्ति के कार्यशील जीवन की समाप्ति का माप है। तो मेरे ख्याल से ये दो परिभाषाएं आप अच्छे से याद कर लीजिए और दैट वुड बी इनफ। एक परिभाषा और है, अच्छी सी है, इसे भी याद करना चाहिए, और ये है Institute of Cost and Management Accounting ICMA London के द्वारा दी गई परिभाषा। ह्रास समय बीतने या और प्रयोग के कारण, या तो समय बीतने पर या अथवा और, इसका आशय यह है कि या तो समय बीतने पर या प्रयोग के कारण, या ये दोनों कारण हो सकते हैं, तो समय बीतने और प्रयोग के कारण संपत्ति के आंतरिक मूल्य में जो कमी होती है, that is called as depreciation. एक और परिभाषा बहुत अच्छी है ICAI यानी कि the Institute of Chartered Accountants of India, इनके द्वारा जारी किया गया लेखांकन प्रमाप छः यानी कि AS accounting standard six, ये कहता है कि मूल्य ह्रास संपत्ति के प्रयोग करने, समय बीतने, तकनीक तथा बाजार में परिवर्तनों से अप्रचलन के कारण ह्रास योग्य संपत्ति की राशि को संपत्ति को टूट फूट या उपभोग या मूल्य में कमी की माप है। कई कारण इन्होंने बता दिए हैं, प्रयोग करना, समय बीतना, तकनीक या बाज़ार में परिवर्तन होना और इससे अप्रचलन यानी कि कोई चीज़ आउट ऑफ ट्रेंड या आउट ऑफ यूज़ हो जाए, ठीक है। तो इस कारण से ह्रास योग्य संपत्ति की जो टूट फूट या उपभोग या मूल्य में जो कमी आती है उसकी माप है क्या? डेप्रिसिएशन यानी कि ह्रास। संपत्ति के अनुमानित उपयोगी जीवन काल के दौरान प्रत्येक लेखांकन अवधि में ह्रास राशि को उचित अनुपात में लगाने के लिए मूल्य ह्रास का बंटवारा भी कर लिया जाता है। ह्रास में ऐसी संपत्तियों का परिशोधन शामिल है जिनका उपयोगी जीवन काल पहले से तय होता है, पूर्व निर्धारित होता है। एक सेंटेंस यहाँ पर था कि संपत्ति के अनुमानित उपयोगी जीवन काल के दौरान, तो अनुमानित उपयोगी जीवन काल यह है कि एक कार अगर आप खरीद के लाते हैं और आपको लगता है कि ये कार पंद्रह वर्ष चलेगी, तो यही इसका अनुमानित उपयोगी काल है। उसके बाद वो कार आप खड़े रख सकते हैं अपने गैराज में बीसियों साल, लेकिन वो कार के रूप में उपयोग में पंद्रह वर्ष तक लाई जा सकती है, ठीक है। इसमें एक बात और भी है कि आप कार का इस्तेमाल जितना प्रथम वर्ष में करेंगे बेहतरी से, उतना अंतिम पंद्रहवें वर्ष में नहीं कर सकते, है ना। तो इसीलिए जो काल जो डिप्रिसिएशन लगेगी कार पर, वह पहले साल ज़्यादा लगनी चाहिए और बाद के वर्ष में कम लगनी चाहिए। कुछ विद्वान ये मानते हैं कि कार पे जितनी भी डिप्रिसिएशन पंद्रह वर्ष के दौरान होनी है वो उसका मूल्य है। मान लिया आपने कार खरीदी थी पाँच लाख की, और आपको लगता है कि पंद्रह वर्ष ये चलनी है, ठीक है, तो आप पाँच लाख को पंद्रह से डिवाइड कर दोगे और प्रतिवर्ष उसका जो भी हिस्सा होगा वो आप राइट ऑफ करते चले जाओगे। तो ये अपने अपने तरीके हैं। ये जब हम ह्रास लगाने के विभिन्न तरीके पढ़ेंगे तो उसमें हम जानेंगे, लेकिन यहाँ पर मेरा ये सब कहने का आशय ये था कि जो जीवन काल होता है किसी संपत्ति का, ह्रास को उसी जीवन काल में एक निश्चित अनुपात में हम बांट देते हैं। यही ये सेंटेंस था, जीवन काल के दौरान प्रत्येक लेखांकन अवधि में ह्रास राशि को उचित अनुपात में लगाने के लिए मूल्य ह्रास का बंटवारा किया जाता है। तो अभी तक हमने डिप्रिसिएशन का एक कॉन्सेप्ट जान लिया और ये भी हमने जाना कि ये जो डिप्रिसिएशन है ये प्रत्येक वर्ष स्थायी संपत्तियों के मूल्य में व्यय की हानि की तरह घटाया जाता है ताकि माल की सही उत्पादन लागत की गणना की जा सके। ठीक, चलिए हम ह्रास की एक उपयुक्त परिभाषा भी जान लें जिसे अगर कोई पूछे तो हम बोल सकें। अपने शब्दों में हमें इसे याद करना है। ह्रास से आशय क्या है? किसी स्थायी संपत्ति की गुणवत्ता, किस्म या मूल्य में उस स्थायी हानि या कमी से आशय है जो समय व्यतीत होने से, घिसावट होने से, अप्रचलन या नष्ट होने से या कभी-कभी दुर्घटना होने से होती है। क्या कमी या हानि? और कहाँ कमी होगी? संपत्ति की गुणवत्ता में यानी कि परफॉर्मेंस कैपेसिटी में, और किस्म में या मूल्य में। ठीक, ह्रास की विशेषताएं स्थायी संपत्ति से संबंधित। ह्रास का संबंध दृश्य स्थायी संपत्ति यानी टेंजिबल फिक्स्ड एसेट से है, ये चालू संपत्तियों पर नहीं लगता। मूल्य तथा जीवन काल में कमी, ह्रास के कारण स्थायी संपत्ति के मूल्य तथा जीवन दोनों में कमी होती है। ह्रास के कारण क्या है? टूट फूट, समय की समाप्ति, दुर्घटना, संपत्ति का प्रयोग। गणना, ह्रास की गणना बुक वैल्यू पर की जाती है, मार्केट वैल्यू पर नहीं की जाती। धीरे धीरे कमी, संपत्ति के मूल्य में धीरे धीरे कमी होती है, अर्थात मूल्य में कमी यकायक एक साथ नहीं होती सामान्यतः, निरंतर प्रक्रिया। ह्रास एक बार लगा दिया जाता है तो फिर यह अगले वर्षों में भी लगातार लगाया जाएगा। ठीक है, पुस्तकीय मूल्य में कमी ह्रास की वजह से होती है। अमूर्त संपत्तियों पर ह्रास नहीं लगता, खाने, तेल के कुएं आदि के लिए ह्रास नहीं लगता, लेकिन इनका अमोर्टाइजेशन किया जाता है जिसे हम बाद में जानेंगे। ह्रास का लागत से अधिक न होना, कभी भी ह्रास आप उतना नहीं लगा सकते जीवन काल में जो उसकी लागत से संपत्ति के मूल्य से अधिक हो जाए। नकद भुगतान, ह्रास की राशि को व्यवसाय के लाभों में से खर्चे के रूप में घटाया जाता है, परंतु इसके लिए आप अलग से नकद राशि का कोई भुगतान किसी को नहीं करते हैं। भूमि पर ह्रास नहीं, भूमि पर कभी भी ह्रास नहीं लगता क्योंकि भूमि एकमात्र ऐसी संपत्ति है जिसका मूल्य लगातार बढ़ता जा रहा है, इसीलिए भूमि पर कभी भी कमी नहीं होती उसके मूल्य में, उस पर डिप्रिसिएशन लगाया नहीं जाता। बारहवां पॉइंट है मात्रात्मक एवं गुणात्मक कमी। स्थायी संपत्ति के मूल्य में कमी मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों प्रकार की हो सकती है। मात्रात्मक का मतलब है कि कोई संपत्ति हो सकता है, कोई मशीन अगर आप खरीद के लाए थे तो हो सकता है कि शुरुआत में वो प्रतिदिन एक हज़ार यूनिट प्रोड्यूस करती हो और जब दस साल बीत चुके हों तो वो केवल 800 यूनिट प्रोड्यूस करने की पोजीशन में हो। It is possible. ये भी संभव है कि ये 1000 यूनिट पहले शुरुआती एक दो तीन चार पाँच वर्षों तक बहुत बेहतरीन क्वालिटी के थे, बाद में उसमें कुछ पार्ट्स में घिसावट होने की वजह से आपने उन पार्ट्स को चेंज भी किया, इवन then वो क्वालिटी के गुड्स, ये 800 जो गुड्स आप यूनिट्स बना रहे थे ये उतनी क्वालिटी के नहीं रहे। तो मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों तरह की कमी हो सकती है। लेखा की अगर हम बात करें तो मूल्य ह्रास व्यवसाय के लिए एक हानि की तरह है, इसे लाभ हानि खाते के डेबिट पक्ष में दिखाते हैं। और अगर अब कंपनीज की बात करें तो वहाँ खाता नहीं बनता, तो वहाँ लाभ हानि विवरण के statement of profit and loss में एक्सपेंसेस के अंतर्गत जो सब हेड होगा वो होगा डिप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन एक्सपेंसेस, वहाँ पर उस नोट के अंतर्गत दिखाएंगे। चलिए, ह्रास के क्या-क्या कारण हैं अभी आपने जान लिया है, लेकिन इसके बावजूद एक बार फिर से हम देख लेते हैं। पहला है घिसावट और क्षय। घिसावट का मतलब होता है कि जब संपत्ति उपयोग में आती है तो उसमें कमी होती है। जैसे कार आप चलाते हैं तो उसके टायर में घिसावट आती है, उसकी जो पेंट है उसमें कहीं ना कहीं क्षय होता है। क्षय का मतलब होता है खराबी आना। तो जितना ये होता जाएगा उतना ही मूल्य में कमी आती जाएगी। अप्रचलन, ऑब्सोलेसेंस, इसका मतलब होता है नए आविष्कारों के कारण अच्छी किस्म की नई मशीनें बाज़ार में आती हैं, पुरानी मशीनें बेकार ना होने के बावजूद अप्रचलित, ऑब्सोलेट हो जाती हैं। जैसे जैसे ही डीवीडी प्लेयर आया तो उसने वीसीडी प्लेयर को मार्केट से एकदम यहाँ से उठा करके बाहर थ्रो कर दिया, ठीक है। और आपको पता होगा कि जैसे जैसे ये जो ओटीटी यानी कि नेटफ्लिक्स, अमेज़न, अमेज़न प्राइम, हॉटस्टार वगैरह जैसे ये जो वेब सीरीज़ वाले चैनल्स आ गए जो ऑनलाइन चलने लगे हैं, तो आज के समय में जो केबल टीवी है उसका कॉन्सेप्ट भी अब पिछड़ा होता चला जा रहा है। और वो दिन दूर नहीं कि लोग अपने यहाँ ही केबल कनेक्शन लेना शायद बंद कर दें, ठीक है। जैसे एक और उदाहरण ले लीजिए स्मार्टफोन का। स्मार्टफोन जैसे जैसे आ गया तो फीचर्स फ़ोन्स जो थे वो बिल्कुल ऑब्सोलेट हो गए, मार्केट से बाहर हो गए। जैसे ही फोर जी फ़ोन आया वैसे ही जितने भी थ्री जी हैंडसेट थे, थ्री जी, वो सब ऑब्सोलेट हो गए और मार्केट से बाहर हो गए, उनकी वैल्यू आधी भी नहीं रही। तो आप समझ गए होंगे अप्रचलन क्या होता है, समय बीतने के कारण।
जब समय बीतता है, आप एक कार खरीदिए और ला करके उसे अपने गैराज में खड़ा कर लीजिए। आप उसे एक साल बाद बेचना चाहो और उसको आप रोज़ बिल्कुल भी उसको, उसका आपने इस्तेमाल न किया हो, तो एक साल बाद क्या वो कार उतने की बिकेगी? नहीं बिक पाएगी, क्योंकि समय बीत चुका है एक साल का। शायद आप समझ गए होंगे। बाज़ार मूल्य में स्थायी कमी अगर हो जाए किसी संपत्ति के, सरकार की किसी नीति की वजह से या किसी भी अन्य कारण से, तो भी डिप्रिसिएशन हो सकता है। दुर्घटना, तूफान, आग, बाढ़, भूकंप आदि भी ह्रास के कारण हो सकते हैं। संपत्ति का निरंतर प्रयोग होता है तो भी उसकी उपयोगिता और उसके माध्यम से लाभ कमाने की जो उसकी क्षमता है उसमें कमी आती है। एक और है कारण रिक्तीकरण के कारण, ड्यू टू डिप्लेशन। कुछ संपत्तियां ऐसी होती हैं जिनके भंडार सीमित होते हैं। इन भंडारों में से पदार्थ निकलने पर इनके भंडार खाली होते जाते हैं, घटते जाते हैं, जैसे खानों में से कोयला निकालना, कुओं से तेल निकालना वगैरह वगैरह। इनके मूल्य में कमी आती है और ये डिप्रिसिएशन कहा जाएगा। भौतिक विनष्टता के कारण, ड्यू टू फिजिकल डिटेरियोरेशन। ये फिजिकल डिटेरियोरेशन क्या होता है? भौतिक विनष्टता घिसावट तथा प्रयोग से उत्पन्न होती है। जैसे मशीन को काम में प्रयोग करने से मशीन में कटाव, जंग, सड़न हो सकती है तथा हवा, धूप एवं अन्य प्राकृतिक कारणों से मशीन में कुछ दोष उत्पन्न हो सकते हैं। तो ये भौतिक विनष्टता यानी कि फिजिकल डिटेरियोरेशन यहाँ पर है, फिजिकल डिटेरियोरेशन, राइट। देन आर्थिक वातावरण में परिवर्तन, चेंज इन इकोनॉमिक एनवायरनमेंट। बाजार के आर्थिक वातावरण में परिवर्तन के कारण संपत्ति के मूल्य में कमी आती है, जैसे ग्राहकों की आदत, स्वाद व रुचि में परिवर्तन हो जाए, कच्चे माल की उपलब्धता व गुणवत्ता में परिवर्तन हो जाए। कुछ शब्द और भी हैं जो ह्रास से काफ़ी मिलते जुलते हैं, आइए उनका भी जान लेते हैं, पहचान लेते हैं। जान पहचान तो कर ही लेनी चाहिए इन शब्दों से। एक शब्द आता है डिप्लेशन, रिक्तीकरण। इस शब्द का प्रयोग प्राकृतिक संसाधन जैसे खान, तेल के कुओं आदि में होने वाली कमी के लिए किया जाता है। खानों में से खनिज आदि निकलने से, कुओं से तेल निकलने से उनके भंडार घटते चले जाते हैं, जिससे उनके मूल्य में कमी आती है। इसे ही रिक्तीकरण यानी कि डिप्लेशन बोलते हैं। अपलेखन, अमोर्टाइजेशन। अभी मैंने कहा था कि प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में एक सब हेड आएगा एक्सपेंसेस हेड के अंतर्गत, डिप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन एक्सपेंसेस। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ डिप्रिसिएशन टेंजिबल फिक्स्ड असेट्स पे लगती है और जो अमोर्टाइजेशन है वो अमूर्त यानी इनटेंजिबल फिक्स्ड असेट्स पर होता है। इनके उदाहरण हैं प्रारंभिक व्यय, ख्याति, व्यापार चिन्ह आदि। इनके, इनका एक हिस्सा प्रतिवर्ष लाभ हानि विवरण में दिखाया जाता है और इस प्रक्रिया को ही अपलेखन कहा जाता है। एक और ह्रास का यूं कह लें, ह्रास से मिलता जुलता उसका जुड़वा भाई है फ्लक्चुएशन, उच्चावचन। किसी संपत्ति के बाजार मूल्य में होने वाले उतार चढ़ाव या उतार चढ़ाव यानी अस्थायी कमी या वृद्धि।
तो किसी भी संपत्ति के अस्थायी कमी को हम उच्चावचन बोलते हैं। देखिए समझिएगा, मांग या पूर्ति में अचानक कमी हो जाए या वृद्धि हो जाए तो बाजार मूल्य में उसका परिवर्तन होना स्वाभाविक है। और स्थायी संपत्तियां हैं जैसे कि मशीन, फर्नीचर, भूमि, भवन वगैरह, इनके लगातार प्रयोग से के लिए आप इन्हें क्रय करते हैं, बेचने के लिए तो करते नहीं हैं। तो इसलिए स्थायी संपत्तियों के बाजार मूल्य में होने वाली कमी या आधिक्य को हम पुस्तकों में नहीं दिखाते हैं। ये संपत्तियां लागत में से ह्रास घटाकर आर्थिक चिट्ठे में दिखाई जाती हैं। तो जो फ्लक्चुएशन होते हैं हम उन्हें नोट नहीं करते, हम कहीं ना कहीं डिप्रिसिएशन को ही नोट करते हैं। बट फ्लक्चुएशन क्या है, आपने वस्तु को कोई ख़रीदा, जिस भी मूल्य पे ख़रीदा, अगर बाज़ार में उसका मूल्य घटता और बढ़ रहा है तो अगर आप उसकी बुक वैल्यू को उसकी मार्केट वैल्यू से कंपेयर करोगे और उसमें जो कमी या बढ़ोतरी दिखेगी, तो बढ़ोतरी की बात हम अभी नहीं करते हुए, चलो हम बढ़ोतरी की भी बात कर लेते हैं। उसमें जो कमी दिखेगी वो डिप्रिसिएशन के काफ़ी करीब है, और अगर बढ़ोतरी हो जाती है तो उसको एप्रिसिएशन भी कहा जाता है। लेकिन खैर अभी फ्लक्चुएशन का मतलब बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू में जो डिफरेंसेस हैं उनकी वजह से जो चेंजेस होते हैं, लेकिन हम बुक्स में रिकॉर्ड करते हैं डेप्रिसिएशन को। एक और शब्द है अप्रचलन, अभी हमने इसको डिस्कस किया था। नए आविष्कारों के कारण आर्थिक सॉरी अधिक कार्यक्षमता वाली मशीनें जैसे ही बाज़ार में आती हैं तो पुरानी मशीनों के मूल्य में कमी हो जाती है, और मूल्य में इस कमी को कहा जाता है क्या? अप्रचलन, ऑब्सोलेसेंस, राइट। नई तकनीक वाली मशीन का आविष्कार पुरानी तकनीक की संपत्तियों को बेकार कर देता है, क्योंकि नई तकनीक से कार्य को अधिक कुशलता से और कम खर्चे में संपन्न किया जा सकता है। अब फाइनली आता है मरम्मत ह्रास यानी रिपेयर डिलेपिडेशन। रिपेयर डिलेपिडेशन, मरम्मत ह्रास वह आवश्यक राशि जो पट्टाधारी द्वारा संपत्ति को लौटाने से पहले वास्तविक स्थिति में लाने के लिए खर्च की जाती है। जब पट्टे पर ली गई संपत्ति की अवधि समाप्त हो जाती है तो संपत्ति का स्वामी यह चाहता है कि संपत्ति उसी स्थिति में उसे मिल जाए जिस स्थिति में पट्टे के अनुबंध के समय थी। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए पट्टाधारी प्रत्येक वर्ष अपने लाभों में से कुछ राशि निकालकर अलग रख लेता है। सामान्यतः मरम्मत ह्रास की राशि को पट्टे पर ली गई संपत्ति की लागत में जोड़कर ह्रास की गणना की जाती है। तो मरम्मत ह्रास को जीर्णता जीर्णता शब्द से भी परिभाषित किया जाता है। खैर, अभी तक हमने ये कुछ मिलते जुलते शब्द जो थे डिप्रिसिएशन से वो जाने, और अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि ज़रूरत क्या है ह्रास लगाने की, क्या महत्व है इसका और किस उद्देश्य के साथ हम इसे करते हैं। तो नीड, इम्पोर्टेंस एंड ऑब्जेक्ट्स क्या क्या हैं डिप्रिसिएशन प्रोवाइड करने के। सबसे पहला है इसमें हमें शुद्ध हानि का अगर निर्धारण करना है, लाभ का निर्धारण करना है तो डिप्रिसिएशन लगाना होगा। किसी व्यवसाय के सही लाभ हमें तभी ज्ञात होते हैं जब उन लाभों के उपार्जन के लिए लगाई गई सारी लागतें लाभ हानि खाते या लाभ हानि विवरण में दर्ज की जाएं, दिखाई जाएं। क्योंकि आय कमाने में संपत्तियों का भी प्रयोग होता है और संपत्तियों का मूल्य ह्रास भी अन्य व्यय जैसे मजदूरी, वेतन, किराया आदि की तरह ही व्यय है, तो इसे भी दिखाया जाना चाहिए, तभी शुद्ध लाभ या हानि का निर्धारण हो सकेगा। तो एक तो ये रीज़न है। दूसरा, चिट्ठे द्वारा सही आर्थिक स्थिति प्रकट करने के लिए अगर आप ह्रास दिखाएंगे तो ही आप जो बुक वैल्यूज़ हैं उसमें से इन ह्रास को घटा करके संपत्तियों को सही मूल्य पर दिखा सकेंगे। तो जो चिट्ठा बनाने का एक उद्देश्य होता है कि वो व्यवसाय की ट्रू और फेयर, सच्ची और सही तस्वीर को प्रस्तुत करे, वह अपने उद्देश्य पर खरा उतरेगा। तो चिट्ठे द्वारा सही आर्थिक स्थिति प्रकट करने के उद्देश्य से भी हम डिप्रिसिएशन चार्ज करते हैं। सही उत्पादन लागत ज्ञात करने के लिए मशीनों का उपयोग किया जाता है। मशीनों का एक हिस्सा साल भर में लगातार यूज़ में आता है। अगर हम उसे नहीं घटाएंगे तो हमें वास्तविक उत्पादन लागत से कम लागत पता चलेगी और हम एक भ्रम में रहेंगे कि हमने ज़्यादा लाभ कमाया है। तो हम चाहते हैं कि हमारी सही लागत हमें ज्ञात हो जाए, इसके लिए भी हमें डिप्रिसिएशन लगाना होता है। फ़िलहाल इसकी एक रीडिंग कर लेंगे, मुझे लगता है आप बात समझ गए होंगे। संपत्ति के प्रतिस्थापन के लिए कोषों की व्यवस्था करने के लिए, देखिए प्रतिस्थापन का मतलब होता है, आपने अभी एक एग्जाम्पल में जाना था कि आपने कार खरीदी थी जिसका लाइफ स्पैन 15 ईयर्स था समथिंग, तो 15 साल के बाद फिर एक नई कार खरीदनी पड़ेगी ना। तो नई कार जब आप खरीदेंगे तो फिर कहाँ से पैसा आएगा, उसके लिए आप अभी से प्रोविज़न फॉर डेप्रिसिएशन करते चले आते हैं। ये एक निश्चित धनराशि है जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट से आप एक अलग जगह पे प्रोविज़न के रूप में स्टोर करते चले आते हैं, ईयर टू ईयर, दूसरा साल, तीसरा साल, चौथा साल, और ये धनराशि बढ़ती चली जाती है। इस तरह से पंद्रह साल बाद आपको एक अच्छी खासी धनराशि मिल जाती है और फिर आप इस धनराशि का उपयोग नई कार खरीदने में कर पाते हैं। तो ये है संपत्ति के प्रतिस्थापन के लिए कोषों की व्यवस्था करने का माध्यम। ठीक है। यद्यपि ह्रास की राशि को लाभानि खाते में डेबिट किया जाता है, परंतु अन्य व्ययों की भांति क्योंकि इसका नकद में भुगतान नहीं किया जाता तो एक तरह से वह व्यवसाय में ही संचित होता रहता है, रिजर्व होता रहता है। ठीक है। और जैसे ही अनुमानित जीवन काल पंद्रह साल बीतता है, वैसे ही जब आप नई संपत्ति क्रय करना चाहते हैं तो इस संचित राशि का आप यहाँ पर उपयोग कर सकते हैं। ठीक है। चलिए अगला पॉइंट है लाभांश का पूंजी में वितरण रोक ले रोकने के लिए।
समझना, यदि ह्रास न लगाया जाए तो लाभ हानि खाते द्वारा दिखाया गया लाभ व्यवसाय के वास्तविक लाभ से अधिक दिखेगा। जब लाभ अधिक होगा तो व्यवसाय के स्वामियों द्वारा उसे डिविडेंड या लाभांश के रूप में निकाल लिया जाएगा या उनमें वो बंट जाएगा लाभांश के रूप में। तो इस प्रकार बांटे गए लाभांश में ह्रास की वह राशि भी शामिल होगी जो वास्तव में पूंजी का ही हिस्सा है। अतः पूंजी को सुरक्षित रखने के लिए ह्रास का प्रावधान किया जाता है। एक और बात है, अधिक आयकर से बचने के लिए जब आप डिप्रिसिएशन लगाते हैं तो आपका जो प्रॉफिट होता है वो उस डिप्रिसिएशन की अमाउंट से कम हो जाता है, तो जो आपकी टैक्स लाइबिलिटीज़ होती हैं वह भी घट जाती हैं, कम हो जाती हैं। ठीक है, आपको शायद समझ में आ गई होगी बात। तो टैक्स को कम रखने के लिए भी डिप्रिसिएशन लगाते हैं। कुछ और उद्देश्य भी हैं, जैसे कि कर्मचारी वर्ग अधिक मजदूरी और बोनस की मांग करने लगता है। जब डिप्रिसिएशन नहीं लगाते हैं तो लाभ अधिक दिखने लगते हैं और उससे कर्मचारी ज़्यादा वेतन मांग मांगने लगते हैं, बोनस मांगने लगते हैं। लाभ अधिक प्रतीत होने से व्यवसाय में फिजूल खर्ची बढ़ने की संभावना रहती है। अन्य व्यक्ति भी बढ़े हुए लाभ को देख करके उसी सेक्टर में अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, जिससे कंपटीशन बढ़ता है। तो हम लाभ को कम करके दिखाना चाहते हैं अनावश्यक कंपटीशन से बचने के लिए, फिजूल खर्ची से बचने के लिए, और कर्मचारियों की मजदूरी और बोनस के बढ़ाने की मांग से बचने के लिए हम लाभों को कम अगर दिखाना चाहते हैं तो ह्रास एक बढ़िया तरीका है। अब कौन-कौन से तत्व हैं जो ये तय करेंगे कि डिप्रिसिएशन की रकम कितनी होगी? तो सबसे पहली बात है, संपत्ति की जितनी लागत होगी डिप्रिसिएशन हम उसी पर एक निश्चित दर से लगाते हैं। सवाल यह है कि संपत्ति की लागत कितनी मानी जाएगी। तो एक तो संपत्ति को जब हम खरीदते हैं तो उसका बीजक मूल्य होता है, यानी कि जो उसका कॉस्ट प्राइस है। तो बीजक मूल्य अगर उसका कोई मार्क सॉरी मतलब मार्क्ड वैल्यू है, यानी कि प्रिंटेड वैल्यू है, तो उसमें जो भी व्यापारिक छूट वगैरह होगी वो घट जाएगी पहले। फिर संपत्ति की लागत में उस संपत्ति को लाने का गाड़ी भाड़ा, अगर कोई बीमा है तो, और उसको अगर इंस्टॉल करना पड़ा है तो उस पर स्थापना व्यय जैसे मजदूरी वगैरह जो उसमें इम्प्रूवमेंट अगर कुछ करने पड़े हैं तो वो सब मिला करके उसकी लागत बनती है, और उसी लागत पर आप अल्टीमेटली डिप्रिसिएशन चार्ज करते हैं। दूसरा ये भी देखना होता है कि संपत्ति का अनुमानित उपयोगी जीवन काल कितना होगा। ये अगर हम देख लेंगे तो जो भी उसकी वैल्यू होगी वो हम उतने वर्ष में डिवाइड करेंगे, हम उतने में उसे डिवाइड करेंगे जितने साल की उसकी जीवन अवधि होगी। ठीक है, तो हम सालाना डिप्रिसिएशन निकाल सकेंगे। बाकी डिटेल में आप इसे पढ़ लीजिएगा। अनुमान वर्ष, महीने, कार्य घंटों के आधार पर भी कर सकते हैं। जैसे एक मशीन है, 20 वर्ष तक अगर चलने की संभावना है और नई तकनीक के कारण अगर 12 वर्ष में इसका प्रयोग हो रहा है तो इसका जीवन काल 20 की जगह 12 वर्ष ही माना जाएगा, राइट। एक और बात आती है, संपत्ति का अनुमानित अवशिष्ट मूल्य कितना है। देखिए अवशिष्ट मूल्य मतलब जो उसका, जैसे कार आपने खरीदी अस्सी हज़ार की, ठीक है, और इस कार को ख़रीदने पर गाड़ी भाड़ा, रास्ते के बीमा खर्च वगैरह सब मिला करके इस पर सात और तीन दस हज़ार और खर्च हुए। और माना कि बारह साल ये कार चलने वाली है, तो आप ये भी जानते हैं कि जब बारह साल बीत चुके होंगे तो इसका जो कबाड़ मूल्य होगा, इसे अवशिष्ट मूल्य बोलेंगे, ठीक है, स्क्रैप वैल्यू बोला जाता है इसे, स्क्रैप वैल्यू यानी कि कबाड़ मूल्य, ठीक है। कबाड़ में जब आप उसका लोहा बेचोगे तो अट्ठारह हज़ार की बिक जाएगी। तो ज़रा सा देखिए कि आप इसे कैसे निकालते हो। अस्सी हज़ार इसकी कॉस्ट प्राइस थी, सात हज़ार और तीन हज़ार इस पर कुछ और खर्चे हुए लाने के, भाड़े के और इंस्टॉलेशन के या whatever the expenses were, then अट्ठारह हज़ार उसकी स्क्रैप वैल्यू बची रह गई। तो cost, cost minus scrap value upon life span, तो ये फार्मूला है। कॉस्ट क्या है, अस्सी हज़ार प्लस सात हज़ार प्लस तीन हज़ार, अट्ठारह हज़ार इसकी स्क्रैप वैल्यू थी और बारह हज़ार इसका है लाइफ स्पैन। तो इस तरह से आपने बहत्तर हज़ार बटे बारह करा तो छः हज़ार रुपये प्रतिवर्ष डिप्रिसिएशन आपको लगाना चाहिए। ये थोड़ा सा समझने जैसा है, समझेंगे तो समझ में बिल्कुल आ जाएगा। संपत्ति की दशा, ह्रास की राशि का निर्धारण करते समय संपत्ति की वास्तविक हालत को भी ध्यान में रखना होता है। यदि संपत्ति नई है तो और उसकी मरम्मत की उचित व्यवस्था है तो शुरुआत में ह्रास की दर कम होगी, लेकिन इसके अगर विपरीत स्थिति है तो ह्रास की दर ऊंची होती चली जाएगी। संपत्ति का विस्तार, एक्सटेंशन ऑफ द एसेट्स, यदि संपत्ति के विस्तार पर कुछ अतिरिक्त राशि खर्च की गई हो तो ह्रास की गणना करते समय इस राशि को लागत मूल्य में भी जोड़ा जाता है, जो कि आपने अभी ऊपर एग्जाम पॉइंट नंबर थ्री में देखा था। संपत्ति के विक्रय की अगर बात करें तो संपत्ति का कुछ हिस्सा इसके जीवन काल में ही कभी-कभी बेच दिया जाता है, तो इसे इससे लागत में से कम कर दिया जाता है और जो हिस्सा आप बेच चुके हैं उसके बाद जो वैल्यू बचेगी उस पर डिप्रिसिएशन लगाया जाएगा। संपत्ति की मरम्मत, संपत्ति की मरम्मत का सही प्रबंध ह्रास की राशि को कम कर देता है। अतः ह्रास की गणना करते समय अगर कोई मेजर मेंटेनेंस एक्टिविटी संपन्न की गई तो उसे ध्यान में रखना होगा। नए आविष्कारों की संभावना, पॉसिबिलिटी ऑफ न्यू इन्वेंशंस, नए आविष्कारों की संभावना वर्तमान मशीनों के मूल्य और जीवन उपयोगी जीवन काल को कम कर देती है, तो डिप्रिसिएशन बढ़ जाता है। वैधानिक प्रावधान, यहाँ पर लीगल प्रोविजंस जैसे होंगे उस पर बहुत कुछ अंतर पड़ता है, समझना जरा। कंपनी अधिनियम व आयकर अधिनियम, इन अध्ययन अधिनियमों में ह्रास के संबंध में विभिन्न प्रावधान बनाए गए हैं जिन्हें ह्रास की गणना करते समय ध्यान में रखना होता है। भविष्य में होने वाले किसी वैधानिक परिवर्तन को भी ध्यान में रखना पड़ेगा, यानी कि लॉ को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। लीगल प्रोविजंस को बगैर दृष्टिगत किए आप सही डिप्रिसिएशन नहीं लगा सकेंगे। हमारे जो लॉ हैं, स्पेशली कंपनी अधिनियम और इनकम टैक्स अधिनियम, इनकम टैक्स अधिनियम में डिफरेंट असेट्स के लिए डिफरेंट डिप्रिसिएशन रेट्स दी गई हैं, आपको उन्हें ध्यान में रखना होगा। फिलहाल वो आगे आ जाएगा, हो सकता है कि डिटेल में ना आए लेकिन थोड़ा सा मैं आपको बता दूंगा। कार्य करने की दशाएं, जहां आप काम करते हैं तो उस मशीन का कैसे उपयोग किया जा रहा है। 24 घंटे अगर तीन पालियों में काम किया जाएगा तो डिप्रिसिएशन की दर सालाना ज़्यादा होगी, वहीं अगर इसमें दो शिफ्ट में काम हो रहा है तो कम होगी। एक और भी बात है, जहां उस मशीन का उपयोग हो रहा है अगर वहां प्राकृतिक जोखिम ज़्यादा है तो भी संपत्ति की आयु कम होगी। इसे हम उदाहरण से समझ लेते हैं। मान लेते हैं कि आ, आ, हमारे पास एक कार है, अगर वो कार का उपयोग सिर्फ शहर में हो रहा है या दूसरी एक सिचुएशन है कि कार का उपयोग गांव में भी हो रहा है, तो शहर वाला अगर कोई प्रोफेसर है और वो अपने घर से दूर 10 किलोमीटर की डिस्टेंस पे उसकी यूनिवर्सिटी है जहां वो जाता है, ठीक है, उसके शहर में उसके घर से 10 किलोमीटर की दूरी पे उसकी अपनी यूनिवर्सिटी है जहां पर वो जाता है, ठीक है। तो यूनिवर्सिटी की ये जो बिल्डिंग है यहाँ पर ये जाता है, ठीक है, और ये 10 किलोमीटर दूरी पे है। लेकिन जो गांव का बंदा है वो प्रतिदिन अपने गांव से निकलता है और लगभग 100 किलोमीटर की डिस्टेंस तय करता है और इसी यूनिवर्सिटी में आता है, मान लेते हैं। तो अभी क्या है कि कार का यूज़ कैसा हो रहा है इस पे डिपेंड करेगा कि ये कार का लाइफ टाइम कितना होगा और उस पर डिप्रिसिएशन कितनी लगेगी। कम यूज़ कम डिप्रिसिएशन, ज़्यादा यूज़ ज़्यादा डिप्रिसिएशन, राइट। ह्रास, अप्रचलन और उच्चावचन में क्या अंतर है? ह्रास, अप्रचलन और उच्चावचन, ह्रास डिप्रिसिएशन, अप्रचलन ऑब्सोलेसेंस और उच्चावचन यानी फ्लक्चुएशन। आपने पीछे पढ़ा था। यहाँ पर कुछ पॉइंट दिए गए हैं, अर्थ, निश्चितता, कारण, लेखे, स्वभाव, बाजार मूल्य, प्रभाव और निष्कर्ष। इन बेसिस पर इनमें डिफरेंशिएशन किया गया है। आपका काम यह है कि आज आप इस डिफरेंस को पढ़ेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। अगर कहीं कोई डाउट है तो आज आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में तुरंत लिखेंगे कि सर हमें डिफरेंसेस में पॉइंट नंबर थ्री कारण में कंफ्यूजन है और उसमें अप्रचलन नहीं समझ में आया या उच्चावचन नहीं समझ में आया। ये आपके कमेंट्स का मैं इंतज़ार करूंगा। अगर आपको समझ में आ जाए तो भी आप एक कमेंट लिख सकते हैं कि sir I have understood everything. So thank you so much for watching this video till end. Hope you will uh, be enjoying this video, uh, and if you really like it, please share this video with your friends, with your classmates and with all those who are interested in learning things, in learning accountancy. Thank you so much. Keep on watching. Thank you so much.